PRB STUDY POINT इस यूट्यूब चैनल पे आपको ELECTRIC POWER GENERATION और SWITCH GEAR AND PROTECTION- इन दोनों subject का कंप्लीट सिलेबस के वीडियोस आपको मिल जाएंगे। उन सारे वीडियोस की playlist की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हैं। अभी ELECTRICAL MOTORS AND TRANSFORMER and TRANSMISSION AND DISTRIBUTION SYSTEM पढ़ाना चालू है। इन दोनों subject के playlist की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी है। और भी बहुत सारे subject के वीडियोस इस चैनल पे आपको मिलने वाले हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं और आप नए वीडियोस देखना चाहते हैं, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। चैनल पे आने वाले नए वीडियोस देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल ए ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए।
तो ये वाला जो पार्ट है इसमें शो किया गया है कि जो हमारी primary and primary and secondary winding जो है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी वाइंडिंग वो कहाँ पे है? It's placed on the central limb, it's placed on the same central limb. Limb यानी कि क्या, ये जो इतना यहाँ पे ये वाला जो सेक्शन दिख रहा है, ये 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 पूरा का पूरा सेक्शन, तो ये कहलाता है एक लिम्ब। तो यानी कि ये वाला जो सेक्शन है ये कहलाता है लिम्ब। तो अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर याद करें शेल टाइप transformer के बारे में, तो वो है the primary and secondary windings are placed on the central limb of the core. तो कोर के सेंट्रल लिम्ब पे यानी कि बीच वाले लिम्ब पे जो है हमारी प्राइमरी एंड सेकेंडरी वाइंडिंग जो है प्लेस्ड हम करते हैं। तो एक कॉमन वाइंडिंग पे ही जो है हम हमारे सॉरी कॉमन लिम्ब पे ही जो है सेम सेंट्रल लिम्ब पे हम दोनों के दोनों वाइंडिंग्स को जो है प्लेस करते हैं इस शेल टाइप transformer में। और the high voltage and low voltage windings are sandwich type. तो जो high voltage and low voltage winding तो कोई भी हो सकती है, प्राइमरी वाइंडिंग हाई वोल्टेज हो सकती है, सेकेंडरी वाइंडिंग लो वोल्टेज, या फिर वाइस वर्सा केस हो सकती है, यानी कि प्राइमरी जो है लो वोल्टेज वाइंडिंग हो सकती है और सेकेंडरी हाई वोल्टेज हो, हो सकती है, based on the step up and step up transformer के हिसाब से। तो जो हमारा हमारी जो वाइंडिंग्स है, ओके, तो वो सैंडविच है, सैंडविच टाइप इसके जो है इसका जो है कंस्ट्रक्शन है। So which are in the form of interleaved pancakes, यानी कि इंटरलीव्ड पैनकेक्स, पैनकेक्स कैसे होते हैं उसके हिसाब से इसका कंस्ट्रक्शन यहाँ पे बताया गया है। So this type of core provides double magnetic circuit. अब इस टाइप के कोर में क्या होता है, डबल मैग्नेटिक सर्किट जो है प्रोवाइड किया कराया जाता है।
Double magnetic circuit. तो इस टाइप के कोर में जो है डबल मैग्नेटिक सर्किट जो है प्रोवाइड कराया जाता है। So this type of core provides a better mechanical support and protection for the windings. तो जो डबल मैग्नेटिक सर्किट है और इस टाइप का जो कोर है वो क्या करता है, तो क्या करता है ये एक better mechanical support, mechanical support and साथ ही साथ उसके लिए जो है प्रोटेक्शन ये प्रोवाइड करता है for the winding, for the windings, windings के लिए जो है एक better mechanical support and protection जो है प्रोवाइड करता है ये डबल मैग्नेटिक सर्किट इसमें जो प्रोवाइड करा जाता है कोर में। तो शेल टाइप transformer में हमने क्या देखा कि इसमें जो है वाइंडिंग्स यहाँ पे लगाई जाती है, वाइंडिंग्स जो है यहाँ पे लगाई जाती है, high and low voltage winding, okay, ये जो है high and low voltage winding और उसके बीच में जो है transformer का ये जो है कोर बताया जाता है। मैं यहाँ पे लिखा था किसी मिनट क्या पता नहीं। तो और ये जो है इसमें जो है हम देख सकते हैं कि सेंट्रल लिम्ब में जो है हमारी प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग दोनों को इस सेम लिम्ब पे, सेंट्रल लिम्ब पे जो है फिक्स कराया गया है, इसको प्लेस कराया गया है। तो इस टाइप का जो कंस्ट्रक्शन होता है शेल टाइप transformer का, इसमें हमें डबल मैग्नेटिक सर्किट की जो है सर्किट की सुविधा मिलती है कह सकते हैं। इसमें डबल मैग्नेटिक सर्किट जो है प्रोवाइड कराया जाता है to get a mechanical support, a better mechanical support and protection for the windings. तो वाइंडिंग को प्रोटेक्ट कराने के लिए और एक अच्छा मैकेनिकल सपोर्ट के लिए इसमें क्या होता है, डबल मैग्नेटिक सर्किट जो है प्रोवाइड कराया जाता है। और शेल टाइप transformer में हमें एक अच्छा मैकेनिकल सपोर्ट और प्रोटेक्शन मिलता है वाइंडिंग्स के लिए। तो इसके बाद हमें देखना है कोर टाइप transformer. तो ये जो स्क्रीन पे आप डायग्राम देख रहे हैं, this is the diagram of the core type transformer. तो ये जो सेक्शन है ये बताया जाता है कि ये है लैमिनेटेड रेक्टेंगुलर कोर, इसमें जो है लैमिनेशंस प्रोवाइड कराए गए हैं। लैमिनेटेड रेक्टेंगुलर कोर है, इसका शेप जो है रेक्टेंगल है। और साथ ही साथ ये जो पार्ट बताया गया है ये वाला, तो ये पार्ट है सिलेंड्रिकल वाइंडिंग का। ओके, तो ये जो पार्ट है सिलेंड्रिकल वाइंडिंग का है और ये वाला जो है mechanical sorry laminated rectangular core है। तो जो हमारी शेल टाइप, हमारा जो शेल टाइप transformer था उसमें क्या था, सेंट्रल लिम्ब पे जो है ऐसे एक सेंट्रल लिम्ब थी और इस सेंट्रल लिम्ब पे जो है प्राइमरी एंड सेकेंडरी वाइंडिंग जो है लगाई गई थी एक ही सेंट्रल लिम्ब पे, कॉमन सेंट्रल लिम्ब पे। पर यहाँ पे जो है इस तरीके से कंस्ट्रक्शन बताया गया है कि इसका शेप जो है रेक्टेंगुलर है और यहाँ पे दोनों साइड में जो है वाइंडिंग्स लगाई गई है, यहाँ पे कोई सेंट्रल लिम्ब है ही नहीं। तो इसकी जो लेफ्ट साइड है या और राइट साइड है उसमें यहाँ पे लगाई जाती है प्राइमरी वाइंडिंग और यहाँ पे लगाई जाती है सेकेंडरी वाइंडिंग। और इसका जो शेप होता है वाइंडिंग का वो होता है सिलेंड्रिकल। सिलेंड्रिकल शेप में जो है इस रेक्टेंगुलर लैमिनेटेड कोर के दोनों साइड पे जो है वाइंडिंग्स लगाई जाती है। और ये जो है कंस्ट्रक्शन, आप इसकी सर्किट देख सकते हैं। और ये है हमारा मैग्नेटिक कोर। मैग्नेटिक कोर के जो है दो साइड पे, यानी कि इस साइड पे जो है प्राइमरी लगाई गई है और दूसरे साइड पे सेकेंडरी लगाई गई है। इसमें हम देते हैं इनपुट, इससे लेते हैं आउटपुट। ये है हमारा इनपुट और ये लेते हैं इससे आउटपुट। तो इसमें क्या होता है, जब हम इनपुट देते हैं तो इसमें फ्लक्सेस जनरेट होते हैं और फ्लक्स की वजह से फिर ईएमएफ वगैरह जनरेट होता है। वो वर्किंग वर्किंग में हम डिटेल में देखेंगे। पर कोर टाइप transformer के बारे में अगर देखें, इसमें क्या बताया गया है कि जो कोर है transformer का वो एक रेक्टेंगुलर फ्रेम में बनाया है, जिसके जो किससे बनाया गया है, लैमिनेशन से बनाया गया है। So it provides a single magnetic circuit. तो शेल टाइप transformer में हमें डबल मैग्नेटिक सर्किट मिलता था, लेकिन इसमें जो है हमें सिर्फ सिंगल मैग्नेटिक सर्किट ही मिलता है। सिंगल मैग्नेटिक सर्किट हमें मिलता है, सिर्फ सिंगल मैग्नेटिक सर्किट इसमें मिलता है और शेल टाइप में डबल मैग्नेटिक सर्किट मिलता है। और the primary and secondary winding जो है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है on the two limbs of the core. वहाँ पे जो था, वहाँ पे जो था सेंट्रल लिम्ब पे थे, लेकिन यहाँ पे जो है इस साइड पे, यानी कि दोनों साइड पे जो है दोनों लिम्स पे जो है हमें वाइंडिंग जो है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मिलेगी। ये बात आप याद रखना कि कोर टाइप transformer में वाइंडिंग जो होती है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होती है, यानी कि वाइंडिंग का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो यूनिफॉर्म होता है। और साथ ही साथ both the windings are of a cylindrical shape. यहाँ पे मैंने लिखा है सिलेंड्रिकल शेप की दोनों की दोनों वाइंडिंग्स होती है और they are arranged in a concentric manner. एक ऐसे कॉन्सेंट्रिक मैनर में, एक ऐसे कॉन्सेंट्रिक मैनर में जो है हमारी वाइंडिंग्स जो है अरेंज्ड की जाती है with low voltage winding placed near the core. तो उसके साथ एक ऐसे कॉन्सेंट्रिक मैनर में जो हमारी वाइंडिंग है वो अरेंज की जाती है, किसके साथ, एक लो वोल्टेज वाइंडिंग, एक लो वोल्टेज वाइंडिंग जो है इसमें प्लेस की जाती है। लो वोल्टेज वाइंडिंग इसमें प्लेस की जाती है, इसके साथ नियर दी कोर, कोर के पास में जो है लो वोल्टेज वाइंडिंग जो है प्लेस की जाती है।
एक ऐसे कॉन्सेंट्रिक मैनर में उसको अरेंज करते हैं। तो ये था हमारा core type transformer. Core type transformer में हमने क्या देखा, इसमें जो है एक रेक्टेंगुलर शेप में लैमिनेटेड लैमिनेशंस प्रोवाइड किए गए हैं रेक्टेंगुलर कोर में, और इसके इसके दोनों लिम्स पे जो है सिलेंड्रिकल वाइंडिंग हमने लगाई गई है, एक लिम्ब पे प्राइमरी, दूसरे लिम्ब पे सेकेंडरी। और साथ ही साथ एक ऐसे कॉन्सेंट्रिक मैनर में ये जो है सिलेंड्रिकल वाइंडिंग है ये अरेंज की जाती है कि उसके साथ साथ जो लो वोल्टेज वाइंडिंग है वो उस कोर के जो है पास में प्लेस्ड की जाती है। ओके, तो ये थे हमारे दो types based on the construction of the transformer. अब इसके बाद जो है हमें देखना है जो transformer है हमारे उसका उसके फंक्शंस, उसके पार्ट्स के फंक्शंस, पार्ट्स और देन उसके पार्ट्स के लिए जो मटेरियल यूज होता है वो हमें देखना है। तो वो हम देखेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।